Welcome friend, स्वागत है हमारे YouTube channel Bhola Sah diesel mechanic में। तो फ्रेंड, आज ये वीडियो जो है पिकअप एवरेज के ऊपर है, जो कि पिकअप आपकी गाड़ियाँ क्यों नहीं देती है, एवरेज क्यों नहीं देती है, तो किन किन बातों का आपको ध्यान रखना है जो आपको काफ़ी फ़ायदा रहेगा। तो ये आज हमारे पास ये गाड़ी आई है, Ashok Leyland BS4 की गाड़ी आई है और इस गाड़ी में एवरेज और पिकअप दोनों की प्रॉब्लम आ रही है। तो जाहिर सी बात है और सिंपल सी बात है कि अगर आपकी गाड़ी पिकअप नहीं रहेगी तो एवरेज तो देगी नहीं। तो ये गाड़ी का क्लच जो है हम लोग उतारने वाले हैं, डाउन करने वाले हैं। इसी के लिए आप लोगों को बताना चाहता हूँ किस स्थिति में आपका क्लच उतारना चाहिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं हम लोग क्लच खोल रहे हैं, जेडअप का गियर है ये, जो कि इथॉन का भी गियर इसमें दिया हुआ है कंपनी ने और जेडअप का भी दिया हुआ है। तो हम लोग इसको डाउन करने वाले हैं गियर को। तो मैं सबसे पहले आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ बूस्टर पे, क्लच बूस्टर जो है हमारा, उसके ऊपर दिखाना चाहता हूँ आप लोगों को कि क्या प्रॉब्लम उसमें है कि जो मुझे खोलना पड़ जा रहा है। तो इस स्थिति में अगर आपका जो इसे स्थिति इसका है, आज बहुत ख़राब इसका स्थिति है, तो इसके ऊपर मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, अगर इसमें इस तरह का दिखता है आपको क्लच बूस्टर में तो आपको डाउन करना चाहिए। थोड़ा सा मैं लाइट जला लेता हूँ और दिखाता हूँ आपको। यहाँ पे देख सकते हैं कि रॉड पूरा अंदर जा चुका है बूस्टर के अंदर में, यानी हमारा क्लच जो है पहले से ही टेंशन में है, फिंगर हमारा ऊपर में है। तो ये क्या होगा, हमारा पिकअप तो देगा नहीं। तो जाहिर सी बात है अगर पिकअप नहीं देगा तो एवरेज भी नहीं देगा। तो अगर इस परिस्थिति में ये क्लच रॉड है तो आपको क्लच डाउन करनी चाहिए और क्लच फिंगर जो है सेटिंग करनी चाहिए, या क्लच अगर प्लेट, क्लच प्लेट ख़राब है तो क्लच प्लेट डालनी ही चाहिए। तो हम लोग इसमें क्लच प्लेट भी डालेंगे और पूरा फिंगर किट जो है हमारा वो भी डालेंगे। तो आप लोगों को पता है कि हमारे BS4 जो लेलन गाड़ियाँ हैं उसमें थ्री फिंगर का सिस्टम दिया हुआ है। अगर क्लच घिसेगा तो फिंगर हमारा ऊपर आएगा। तो यही प्रॉब्लम हुआ है कि क्लच हमारा घिसा हुआ है तो ही हमारा फिंगर ऊपर आया हुआ है। तो हम लोग इसी को डाउन करने वाले हैं। और आप लोगों को सबसे पहले तो क्लच देखनी चाहिए। क्लच अगर सही है, आपका रॉड सही दिख रहा है आपको कि हाँ भाई क्लच हमारी सही है तो छोड़ देनी है, नहीं तो क्लच को उतार कर काम कर लेनी चाहिए। उसके बाद आप लोगों को फिंगर कितना रखना है ये भी चीज़ बता देता हूँ। दो इंच परफेक्ट है इसका, दो इंच फिंगर आपको रखना है, जो कि मैं आजकल लेलन गाड़ियों में जितनी भी हमारी लेलन गाड़ियाँ आ रही है उसमें दो इंच ही फिंगर रख रहा हूँ मैं। तो आप लोगों को भी रख लेनी चाहिए उतना ही, और रखना है तो आप लोग रख सकते हैं दो इंच, काफ़ी अच्छा रहेगा आप लोगों के लिए। जो कि ये BS4 लेलन में मैं दो इंच, दो इंच ही फिंगर रख रहा हूँ, हाइट दो इंच रख कर मैं फिंगर को अच्छा लग रहा है मेरे को, और गाड़ी भी हमारी सही हो रही है।
उसमें क्या होगा, ये क्लच रोड में तो सेटिंग का कोई तरीका दिया नहीं है। हाँ, दूसरी चीज़, अगर आप लोग बनाना चाहते हैं इसको तो काट कर इसमें अलग से इसमें सत्रह नंबर का बोल्ट वेल्डिंग करना पड़ेगा। अगर उसके लिए भी वीडियो चाहिए तो छोटा सा वीडियो एक आप लोगों के लिए बना दूंगा, क्योंकि आजकल मैं सेटिंग का सिस्टम बना रहा हूँ। उसमें जितने भी बी एस फोर की गाड़ियाँ हम लोग हमारे पास आ रही है क्लच के लिए, तो उसमें सेटिंग का सिस्टम बना रहा हूँ, रॉड को सेटिंग के लिए बना देता हूँ, जैसे कि टाटा में दिया हुआ है क्लच बूस्टर में, उसी तरह इसमें भी बना रहा हूँ, जो कि इसमें फिक्स है। तो यहाँ पे मैंने गियर को डाउन कर लिया है और फिंगर हमारा देख सकते हैं काफ़ी ऊपर है फिंगर, ये काफ़ी ऊपर है फिंगर, तो एवरेज तो देगी नहीं, पिकअप जब नहीं रहेगा तो एवरेज भी नहीं देगा। तो इसीलिए आप लोगों को बोलना चाहता हूँ कि अगर इस स्थिति में क्लच रॉड है तो गियर को डाउन कर लेनी चाहिए आप लोगों को। और फिंगर को जो हाइट है आपको दो इंच ही रखना है, दो इंच रखेंगे आपका परफेक्ट रहेगा, कोई दिक्कत परेशानी नहीं आएगी। तो मैं भी इसमें दो इंच ही रखूँगा। पहले भी ऑलरेडी मैंने फिंगर सेटिंग का वीडियो बना चुका हूँ, ऑलरेडी मेरे चैनल पे मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप लोग देख सकते हैं। अब चलता हूँ मैं पीछे के साइड में। पीछे के साइड में मैं दिखाता हूँ आपको, अगर क्लच सही है हमारा, क्लच रॉड भी सही दिख रहा है, तो उसके बाद आपको क्या करनी चाहिए, ये हमारा एयर कैलेंडर जो होता है, एयर फिल्टर जिसको बोलते हैं, एयर फिल्टर भी देख लेनी है कि हमारा चौक तो नहीं है। अगर फिल्टर चौक है तो फिल्टर आपको डालनी चाहिए। इसमें दोनों फिल्टर देखनी पड़ेगी आपको, बड़ी और छोटी, छोटी और दोनों बड़ी दोनों देखनी चाहिए। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि ये मेन लाइन का हमारा है, तो इसमें पाँच नंबर का अलंकी है, इसको भी खोलकर देख लेनी है आप लोगों को कि ये हमारा जाम तो नहीं है, क्योंकि अक्सर इसमें जाम होने का चांसेस मिलता है, क्योंकि धूल मिट्टी हमारा जाएगा टंकी के अंदर तो वो जाम करेगा जाली को, और जाली जाम रहेगा तो फिल्टर में डीजल नहीं जाएगी और आपकी पिकअप गाड़ी में डाउन रहेगा। उसके बाद चलता हूँ मैं लेफ़्ट साइड में। लेफ़्ट साइड में आप लोगों को बताता हूँ क्या चेक करनी चाहिए। यहाँ पे हमारा है water separator filter. Water separator filter को भी आपको देख लेनी है। अगर इसको आपको काफ़ी टाइम हो गया तो इसको चेंज कर लेनी चाहिए। अगर पिकअप प्रॉब्लम है तो, अगर पिकअप प्रॉब्लम है तो फिल्टर वाटर सेपरेटर भी चेक कर लेनी है आपको। इस फिल्टर को अगर काटते हैं आप लोग तो इसमें पेपर के ऊपर में आप लोग देखेंगे तो गीली मिट्टी की तरह इसमें निकलेगा आपको, जिससे पिकअप का हमारा प्रॉब्लम आएगा ही आएगा। ये भी फिल्टर चेक कर लेनी है। उसके बाद ये हमारी जो टर्बो बंधिए हैं, क्लिप है, जो हमारे एयर कैलेंडर से हमारे जो को भी आप लोगों को चेक कर लेनी चाहिए। जो क्लिप है हमारी सबको चेक कर लेनी है कि कहीं से भी हमारा ये गैस लीकेज नहीं होना चाहिए, जो कि एयर कैलेंडर पाइप से आती है। और ये फ़िल्टर को ख़ास ध्यान रखना है कि ये फ़िल्टर भी चौक होने के कारण आपका पिकअप का प्रॉब्लम रहेगा और एवरेज का भी प्रॉब्लम रहेगा। उसके बाद फ्रेंड अगर ऐसा प्रॉब्लम आता है तो इंजेक्टर खोलकर सर्विस करा सकते हैं। यहाँ पे आया हूँ मैं राइट साइड में। ये हमारी टर्बो बंदियाँ हैं, जो क्लिप बोला जाता है इसको। ये सब क्लिप को पूरी अच्छे तरीके से चेक कर लेना है, क्योंकि इसमें अगर ताकत पड़ेगी तो इसमें से गैस लीकेज होगा तो आपकी गाड़ी पिकअप प्रॉब्लम करेगी ही करेगी।
तो ये रहा छोटा सा वीडियो आप लोगों के लिए। अगर इसके बाद भी आपका तकलीफ़ आ रहा है तो उसको क्या करनी है आपको, यहाँ पे क्लच जो है, कभी भी क्लच सेटिंग कितना करना है आपको कि एक इंच में गाड़ी आपकी उठ जानी चाहिए। जैसे मैंने क्लच को दबाया, क्लच दबाया हमने और गाड़ी हमारी जैसे ही एक इंच मैंने क्लच छोड़ा, हमारी गाड़ी बढ़नी चाहिए, आगे आगे की तरफ चलनी चाहिए। तो उस स्थिति में आपको क्लच सेटिंग करनी चाहिए। एक इंच में अगर गाड़ी आपकी उठ रही है तो यानी परफेक्ट है, कोई तकलीफ़ नहीं है। उसके बाद ब्रेक पैडल भी चेक कर लेना है कि भाई ब्रेक पैडल में प्ले है कि नहीं है, यानी नॉर्मल प्ले होनी चाहिए, चाल होनी चाहिए। अगर नहीं है तो उसमें चाल थोड़ी रखनी पड़ेगी आपको, उससे भी दिक्कत आती है आपकी गाड़ी के पिकअप में, और पिकअप नहीं रहेगा तो एवरेज भी नहीं देगा। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट मुझे ज़रूर करना फ्रेंड, वीडियो कैसा लगा आप लोगों को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।